नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel GK QuizY Ronak में। दोस्तों इस वीडियो में अपन राजस्थान के लोकवाद्य यंत्रों को बिल्कुल शानदार ट्रिक के माध्यम से याद करेंगे तथा साथ में उनकी संपूर्ण जानकारी भी अपन इस वीडियो के अंदर देखेंगे। ये इस टॉपिक का पार्ट फर्स्ट है जिसमें अपन तत् वाद्य यंत्रों को याद करेंगे। तो आइए दोस्तों बिना एक देरी करे वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले अपन इस वीडियो के अंदर महत्वपूर्ण तथ्य देख लेते हैं वाद्य यंत्रों से रिलेटेड। राजस्थान का राज्य लोक वाद्य यंत्र कौन सा? अलगोजा। ये मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है जो कि एग्जाम के अंदर बहुत बार रिपीट हुआ है कि राजस्थान का राज्य लोक वाद्य यंत्र कौन सा है? अलगोजा, जो कि एक सुषिर वाद्य यंत्र है। विश्व का सबसे प्राचीन वाद्य यंत्र कौन सा? डमरू, जो शिवजी का है ना डम, डमरू, तो राजस्थान विश्व का सबसे प्राचीन वाद्य यंत्र कौन सा? डमरू है। राजस्थान में जोधपुर जिले में सन उन्नीस सौ छिहत्तर सतहत्तर में लोक वाद्य यंत्र संग्रहालय की स्थापना की गई थी। मोस्ट इंपोर्टेंट लाइन ने राजस्थान के जोधपुर जिले में सन उन्नीस सौ छिहत्तर सतहत्तर में लोक वाद्य यंत्र संग्रहालय की स्थापना की गई थी। राजस्थान में वाद्य यंत्रों को मुख्यतः चार भागों में बांटा गया। कितने भागों में बांटा गया? चार भाग भागों में। एक तो तद्वाद्य यंत्र, एक सुषिर वाद्य यंत्र, एक अवनत वाद्य यंत्र जिसको ताल वाद्य यंत्र के नाम से भी जाना जाता है, एक घन वाद्य यंत्र। इस वीडियो के अंदर अपन तत्वाद्य यंत्रों को याद करेंगे कि कौन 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 से तत्वाद्य यंत्र तथा उनकी संपूर्ण जानकारी अपन इस वीडियो के अंदर देखेंगे। सबसे पहले अपन तत्वाद्य यंत्र के बारे में जानते हैं कि तत्वाद्य यंत्र क्या होते हैं। वे वाद्य यंत्र जिनमें तार लगा होता है, तत्वाद्य में तार आता है, सत यानी तत् यानी मतलब तार, तो जिन वाद्य यंत्र के अंदर तार लगे होते हैं तथा तारों के माध्यम से इन्हें क्या होता है, बजाया जाता है, वे वाद्य यंत्र क्या कहलाते हैं? तत्वाद्य यंत्र कहलाते हैं। इसमें कोई भी याद करने की जरूरत नहीं है, तारों से बजाया जाने वाला वाद्य यंत्र कौन से कहलाते हैं? तत्वाद्य यंत्र कहलाते हैं। राजस्थान के प्रमुख तत्व वाद्य यंत्र कौन से? अपन कम से कम सोलह से सत्रह वाद्य यंत्र याद करेंगे। तत्व वाद्य यंत्र आपको उंगलियों पे याद हो जाएंगे, सोलह सत्रह के नाम आप ऐसे ही बता दोगे, कोई दिक्कत नहीं आएगी। बिल्कुल बिल्कुल शानदार ट्रिक पता ही बनाइए मैंने। ट्रिक को मैं सबसे पहले आपको समझा देता हूँ। जैसे कि आपको पता रावण, रावण क्या था? दुष्ट था। तो उसकी जो वहाँ की श्रीलंका की क्या होती थी, वो जो जनता होती थी ना, तो उन पर क्या करता था वो ना बहुत ज़्यादा क्या करता था, अन्याय करता था उनके साथ। तो रावण ने क्या करा, सारी अपंग जनता, जो अपन जनता थी वो कैसी थी, अपंग थी, तो रावण ने सारी अपंग जनता से चुनिंदा तार के बंडल, तो वो जनता क्या करती थी, तार के बंडल का काम करती थी। तो रावण ने सारी अपंग जनता से चुनिंदा तार के बंडल व दुकान से कबाब लेकर चक्कू और तमाचा मारा। तो उन्होंने पूछा होगा लोगों ने कि भाई ऐसा क्यों कर रहे हो, तो रावण ने क्या करा, चक्कू मार दिया और तमाचा मार दिया, अगर उन्होंने कुछ पूछा तो। तो रावण ने सारी अपंग जनता से चुनिंदा तार के बंडल तथा दुकान से कबाब लेकर चक्कू और तमाचा मारा। बिल्कुल ईजी ट्रिक है, कोई दिक्कत नहीं है। ऐसे कि ऐसे अगर आपने एक बार लिख भी दी ना कॉपी में तो आपको शानदार की शानदार याद हो जाएगी। रावण ने सारी अपंग जनता से चुनिंदा तार के बंडल व दुकान से कबाब लेकर चक्कू और तमाचा मारा। आइए अपन देखते हैं इनसे कौन कौन से तत्वाद्य यंत्र निकलते हैं। रावण से आपको मोस्ट इंपोर्टेंट ध्यान रखना, रावण हत्था।
रावण ने सारी अपंग जनता, तो देखो सारी से हो जाएगा सारंगी, अपंग से आपको दो ध्यान रखना है, एक तो अपंग और एक भपंग, ठीक है। जनता से आपको ध्यान रखना जंतर वाद्य यंत्र, कौन सा जंतर वाद्य यंत्र, तो रावण ने सारी अपंग जनता से चुनिंदा तार के बंडल, कौन से चुनिंदा, चुनिंदा से आपको ध्यान रखना सुरिंदा, ये मोस्ट इंपोर्टेंट है सुरिंदा, तो चुनिंदा से सुरिंदा सेम रिलेट होता है। तार के बंडल, तो तार से आपको बहुत सारे याद रखने हैं, तार से सितार, सितार के अंदर भी तार आ रहा है, एक तारा, एक तारा के अंदर भी तार आ रहा है, दो तारा के अंदर भी तार आ रहा है और चेतारा के अंदर भी क्या आ रहा है, तार आ रहा है। तो तार से आपको चार पांच याद रखने, एक तो सितार, एक तारा, दो तारा और चौ तारा, जिसको तंदूरा भी कहा जाता है, तो ये ध्यान रखना। और तार से आपको ध्यान रखना तत् वाद्य यंत्रों की क्या हो रही है, बात हो रही है, तो आपको हर एक ट्रिक के अंदर ऐसा मिल जाएगा। अपन चार ट्रिक बनाएंगे, तत् वाद्य यंत्र, सुषिर वाद्य यंत्र, अवनत वाद्य यंत्र और घन वाद्य यंत्र की। तो इन चारों ट्रिक के अंदर आपको ऐसा शब्द मिल जाएगा जिससे आपको ये ध्यान रहेगा ये आपने ट्रिक किस वाद्य यंत्र के अंदर याद करी। तो यहाँ पे तार आ रहा है तो तार से आपको ध्यान रखना तत् वाद्य यंत्रों की बात हो रही है। तो रावण ने क्या करा था, सारी अपंग जनता से चुनिंदा तार के बंडल, बंडल से आपको ध्यान रखना सुरमंडल, मंडल और बंडल सेम रिलेटेड होता है ना, सुरमंडल। फिर क्या करा, दुकान से कबाब और कबाब लेकर क्या करा, चक्कू और तमाचा मारा, तो दुकान से हो जाएगा दुकाको, कबाब से आपको ध्यान रखना रवाब और रवाज, ये दो वाद्य यंत्र है, रबाब और रवाज, मोस्ट इंपोर्टेंट है रवाब और रवाज, ठीक है। चक्कू और तमाचा मारा, चक्कू से हो जाएगा चिकारा और तमाचा से हो जाएगा कमायचा, तमाचा कमायचा, तो तमाचा से हो जाएगा कमायचा। तो इस तरीके से आपको मैंने कम से कम सोलह सत्रह याद करवा दिए, बिल्कुल ईजी है। रावण ने सारी अपंग जनता से चुनिंदा तार के बंडल और दुकान से कबाब लेकर चक्कू और तमाचा मारा, बिल्कुल ईजी है, कोई दिक्कत नहीं आएगी आपको। इस ट्रिक को आपको लिखकर याद रखना और ऐसे आपको हर एक शब्द से निकालना है, जैसे कि रावण हत्ता, सारंगी, अपंग, भपंग, जंतर, चुनिंदा से सुरिंदा, तार से आपको चार निकालने, एक तो सितार, इकतारा, दो तारा और चौतारा, बंडल से सुरमंडल, दुकान से दुकाको, कबाब से रवाब और रबाब, ठीक है। चक्कू से हो जाएगा चिंकारा, चिकारा और तमाचा से हो जाएगा कमायचा, तमाचा से क्या हो जाएगा कमायचा को। तो इसी तरीके से आपको बोलना है, इसी तरीके से आपको ये सारे याद हो जाएंगे, क्योंकि मोस्टली एग्जाम के अंदर वाद्य यंत्रों से रिलेटेड ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि निम्न में से कौन सा तत्वाद्य यंत्र नहीं है और निम्न में से कौन सा तत्वाद्य यंत्र है, तो इसलिए आपको ट्रिक याद रखना मोस्ट इंपोर्टेंट हो जाता है। आइए अपन अब एक एक वाद्य यंत्र के बारे में जानते हैं। सबसे पहला वाद्य यंत्र अपना रावण हत्ता, मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन आता है रावण हत्ता पाबूजी। रावण हत्ता देखते हैं आपको पाबूजी ध्यान आना चाहिए सबसे ज्यादा, मोस्ट इंपोर्टेंट बात तो ये है। तो रावण हत्ता के बारे में अपन देखते हैं कि राजस्थान का सबसे प्राचीन व लोकप्रिय वाद्य यंत्र है। ये राजस्थान का सबसे प्राचीन व लोकप्रिय वाद्य यंत्र कौन सा, रावण हत्ता है। इसका निर्माण कैसे होता है, ये नारियल को काट कर, ये नारियल है इसको काट दिया जाता है तो उस पर बकरे की क्या होती है, खाल मढ़ दी जाती है, फिर चढ़ा दी जाती है, जिससे क्या होता है रावण हत्ता को बनाया जाता है। इसके अंदर कितने तार होते हैं, नौ तार होते हैं। अब आपको उसको कैसे ध्यान रखेंगे, रावण के कितने सर थे, दस, और दस में एक कम कर दो, क्या कर दो, दस के अंदर क्या कर दो, एक कम कर दो, तो रावण हत्ता में कितने तार हो गए, नौ तार हो गए, ठीक है। इसमें धनुषनुमा, इसको क्या होता है, धनुषनुमा गज से बजाया जाता है। इसको किससे बजाया जाता है, धनुषनुमा गज से बजाया जाता है। और ये जो गज होता है ना, इसके अंदर जो बाल लगा हुआ होता है वो घोड़े की पूंछ का बाल लगा हुआ होता है। तो ये एग्जाम के अंदर क्वेश्चन पूछा गया है कि रावण हत्ता को जिस गज या फिर धनुषनुमा गज की सहायता से बजाया जाता है उसके अंदर किसका बाल लगा हुआ होता है, तो उसके अंदर घोड़े की पूंछ का बाल लगाया होता है, ठीक है। रावण हत्ता को देखते हैं मैंने आपको क्या ध्यान रखा की कहा था, पाबूजी ध्यान रखने, रखना की बोला था। तो मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन आ जाए आता है कि पाबूजी के भील जाति के भूपे पाबूजी की फड़ वाजते समय किस वाद्य यंत्र का प्रयोग करते हैं? तो रावण हत्ता वाद्य यंत्र का प्रयोग करते हैं। पाबूजी की भील जाति के भोपे पाबूजी की फड़ का वाचन करते समय रावण हत्ता वाद्य यंत्र का नामक वाद्य यंत्र का प्रयोग किया जाता है। पाबूजी के अंदर तो मोस्टली किया जाता है, लेकिन इसके अलावा भी रामदेव जी की और डूंगर जी और जवाहर जी के भोपे भी रावण हत्ता बजाते हैं। तो किसके? तो रामदेव जी के और डूंगर जी जवाहर जी के भोपे भी रावण हत्ता नामक वाद्य यंत्र को बजाते हैं, ये भी आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट वाद्य यंत्र है अपना सारंगी, कोई दिक्कत नहीं, बिल्कुल इंपॉर्टेंट है सारंगी। तत्वाद्य यंत्रों में सर्वश्रेष्ठ वाद्य यंत्र कौन सा है? सारंगी। तत्वाद्य यंत्रों में सर्वश्रेष्ठ वाद्य यंत्र कौन सा? सारंगी। मोस्ट इंपोर्टेंट लाइन है, ये आपको ध्यान रखना है। इसका निर्माण किससे होता है? इसका निर्माण बकरे की आंत आंत व सागवान की लकड़ी से इसको क्या होता है, बनाया जाता है। ठीक है, इसकी आकृति कैसी होती है? इसकी आकृति होती है चतुष्कोणीय आकृति का होता है। इसके अंदर कितने तार होते हैं? इसके अंदर सत्ताईस तार होते हैं। कितने तार होते हैं? इसके अंदर सत्ताईस तार होते हैं। ठीक है, जैसलमेर व बाड़मेर की बाड़मेर जिले की लंगा जाति सारंगी वादन में क्या होती है? दक्ष मानी जाती है। जैसलमेर व बाड़मेर जिले की लंगा जाति होती है वो सारंगी वादन में क्या होती है? दक्ष मानी जाती है। कितनी मानी, क्या मानी जाती है? दक्ष मानी जाती है। दोस्तों ये गलती हो गई है, जो उसमें तार है ना वो सत्ताईस नहीं उनतीस होते हैं। कितने तार होते हैं? उनतीस होते हैं। सारंगी के अंदर कितने तार होते हैं? उनतीस होते हैं। तो आप ये ध्यान रखना, यहाँ पे टाइपिंग एरर हो चुकी है। तो सारंगी के अंदर कितने तार होते हैं? उनतीस तार होते हैं। आपको ये ध्यान रखना है, कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, अब मैं आपको उनतीस तार कैसे होते हैं ये याद करवा देता हूँ। देखो सारंगी, मानो कि ये कोई ये कि ये सारंगी है, मानो ये सारंगी है। ठीक है, अब मैंने आपको बताया इसके ना, इसको अपन उस रंग वाले को बोल रहे कि भाई सारंगी पे रंग कर दे, तो उसने बोला उस, आपसे उसने पूछा कहाँ पे करना है, तो आपने क्या बोला दोनों तरफ कर दे इसके, कौन से तरफ कर दे, दोनों तरफ इसके क्या कर दे, रंग कर दे। तो आगे भी करते और पीछे भी करते, तो दोनों तरफ कर दे, दोनों से हो जाएगा दो और नौ, तो उनतीस तार होते हैं। तो सारंगी के अंदर आपको ये ध्यान रखना है, इसके अंदर सत्ताईस नहीं, यहाँ पे टाइपिंग एरर है, यहाँ पे कितने तार होते हैं, उनतीस तार होते, कोई दिक्कत नहीं, छोटी मोटी एरर हो जाती है। तो सारंगी को जैसलमेर व बाड़मेर जिले की लंगा जाति सारंगी वादन में क्या मानी जाती है, दक्ष मानी जाती है। सारंगी को कमायचा का राजा कहा जाता है। क्या कहते हैं? सारंगी को कमायचा का राजा कहा जाता है। मोस्ट इंपोर्टेंट है, सारंगी को क्या कहा जाता है? कमायचा का राजा कहा जाता है। पंडित राम नारायण, रज्जब अली और अलादिया खां सारंगी के प्रमुख वादक है, मतलब कि सारंगी बजाने बजाने में ये बहुत दक्ष माने जाते हैं पंडित रामनारायण, रज्जब अली और अलादिया खां। मारवाड़ के जो गोपी भरत चंद है और गोपी चंद्र ख्याल गायकी गाते समय इसको बजाते हैं। तो ये भी मोस्ट इंपोर्टेंट लाइन है, इसको भी आपको ध्यान रखना है। अब सारंगी के मैं आपको चार पांच प्रकार बताता हूँ जहाँ से भी एग्जाम के अंदर क्वेश्चन पूछा गया है। तो सारंगी के प्रकार है एक डेढ़ पसली सारंगी। कौन सी है? डेढ़ पसली सारंगी। ये सारंगी की प्रकारों के अंदर ही आती है डेढ़ पसली सारंगी। ये कहाँ की फेमस है? ये सिवाना बाड़मेर की और भीलमान जालोर की और गोड़वाना क्षेत्र, पाली वाला क्षेत्र है ना, गोड़वाना क्षेत्र कहलाता है, तो वहाँ की प्रमुख जाती है। तो वहाँ पर ये प्रमुख रूप से क्या होती है, बजाई जाती है। इसके अंदर भी कितने तार होते हैं? इसके अंदर भी उनतीस तार होते हैं। सिंधी सारंगी, अब नेक्स्ट सारंगी अपनी सिंधी सारंगी जो कि जैसलमेर, बाड़मेर और पश्चिमी जोधपुर में बजाई जाती है। इसके अंदर भी उनतीस तार होते हैं। एक एक है अलाबू सारंगी जो कि जैसलमेर के मंजनीय कलाकार बजाते हैं। कौन से? जैसलमेर के मंजनीय कलाकार बजाते हैं अलाबू सारंगी।
नेक्स्ट है अपनी जोगिया सारंगी, जो कि अलवर भरतपुर के भरथरी जोगियों द्वारा भजन व लोक गाथाओं में भभंग के साथ बजी, किसके साथ? भभंग के साथ बजाई जाती है। कौन सी? जोगिया सारंगी। एक है जड़ी सारंगी, जो कि जैसलमेर जिले में मांगणियारों द्वारा किया जाता है, मतलब मांगणियों द्वारा इसको बजाया जाता है। नेक्स्ट वाद्य यंत्र है अपना अपंग वाद्य यंत्र। इसके बारे में आपको कुछ भी ज़्यादा ध्यान नहीं रखना। इसका निर्माण होता है कद्दू की तुम्बी से इसका निर्माण होता है और भील व गरासिया जनजाति के लोग इसको कहते हैं बजाते हैं। सबसे ज़्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट है अपंग नहीं, भपंग मोस्ट इंपॉर्टेंट है। ये भपंग है ना, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है। इसके अंदर भी इसके प्रमुख भपंग के जादूगर पूछे जाते हैं। भपंग के जादूगर किसको कहा जाता है? जहूर खां मेवाती को कहा जाता है। जो ये भपंग है ना, ये राजस्थान के अलवर जिले का लोकप्रिय वाद्य यंत्र है। मोस्ट इंपॉर्टेंट ध्यान रखना, भपंग राजस्थान के अलवर जिले का लोकप्रिय वाद्य यंत्र है। तो भपंग का जादूगर किसको कहा जाता है? जहूर खां मेवाती को कहा जाता है। इसको मैं आपको याद कराता हूँ। एक आदमी के साथ अपंग है, उसकी आप मदद करोगे नहीं करोगे? आप बोलोगे हाँ मैं तो अपंग आदमी की तो जरूर मदद करूंगा। क्या करूंगा? जरूर मदद करूंगा। जरूर से हो जाएगा जहूर खां मेवाती। ये भी कहाँ कहते हैं? अलवर के ही थे। इसकी आकृति कैसी होती है? डमरू के समान आकृति, मिलता जुलता, मतलब कि डमरू से जैसा जैसा मिलता जुलता है ये भपंग। नेक्स्ट वाद्य यंत्र है अपना जंतर। जंतर मोस्ट इंपॉर्टेंट है। जंतर, जंतर देखते आपको देवनारायण जी याद आने चाहिए। जंतर वाद्य यंत्र को वीणा का प्रारंभिक रूप माना जाता है तथा इसकी आकृति भी वीणा के जैसी होती है। तो जंतर वाद्य यंत्र को वीणा का प्रारंभिक रूप माना जाता है तथा इसकी आकृति भी वीणा के जैसी ही होती है। जंतर का प्रयोग किया जाता है बगड़ावत वंश के लोग, बगड़ावतों का गाँव देवमाली अजमेर, ये ध्यान रखना आपको, लोक देवताओं के अंदर अपन ये पढ़ते हैं। तो बगड़ावत वंश के लोग अर्थात जो गुर्जर जाति के भोपे होते हैं ना, वो देवनारायण जी की फड़ का वाचन करते समय किसका प्रयोग किया जाता है, इसको किसका प्रयोग करते हैं? वो जंतर का प्रयोग करते हैं। और ऊपर पढ़ा पढ़ा था अपने पाबू जी के जो भोपे होते हैं वो किसका कहते हैं? फड़ का वाचन करते समय रावण हत्या का यूज करते थे। और जो कहते हैं देवनारायण जी की फड़ वाचते समय किसका यूज होता है? जंतर का यूज होता है। ये आपको ध्यान रखना है। और ये जो जंतर वाद्य यंत्र इसको खड़े खड़े बजाया जाता है। नेक्स्ट है अपना वाद्य यंत्र सुरिंदा वाद्य यंत्र। ये एक, आप ये वीडियो एक बार देख लोगे आपको सारी की सारी चीज़ें याद हो जाएगी। और सबसे ज़्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट आपको ये बात ध्यान रखनी है कि तत्व वाद्य यंत्र कौन कौन से होते हैं और किसकी फड़ का वाचन करते समय किस वाद्य यंत्र का प्रयोग किया जाता है, आपको ये मोस्ट याद रखने वाली बातें है। सुरिंदा वाद्य यंत्र, ये वाद्य यंत्र मारवाड़ क्षेत्र में प्रसिद्ध है। कहाँ पर फेमस है? ये मारवाड़ क्षेत्र में प्रसिद्ध है। इसका निर्माण किससे किया जाता है? इसका निर्माण रोहिड़ा की लकड़ी से किया जाता है। इसके अंदर कितने तार होते हैं? दस। कितने होते हैं? दस। तो इस आपको सुरिंदा को आपको मैंने ट्रिक में क्या पढ़ाया था? चुनिंदा। तो एग्जाम में कहते हैं, अपने स्कूल के अंदर टेस्ट होता था दस नंबर का, तो चुनिंदा बच्चे ऐसे होते थे जिनके कितने आते थे? दस में से दस आते थे। तो आप इस तरीके से इसको ध्यान रख सकते हो। इसके अंदर कितने तार होते हैं? दस तार होते हैं। मारवाड़ क्षेत्र में रम्मत लोकनाट्य, रम्मत लोकनाट्य मोस्ट इंपोर्टेंट है। तो मारवाड़ क्षेत्र में रम्मत लोकनाट्य के दौरान रावल जाति के द्वारा इसका प्रयोग किया जाता है। किसका प्रयोग किया जाता है? सुरिंदा नामक वाद्य तत्व वाद्य यंत्र का प्रयोग किया जाता है।
नेक्स्ट वाद्य यंत्र है अपना सितार वाद्य यंत्र। कौन सा? सितार वाद्य यंत्र। इसका निर्माण किसका, किससे होता है? इसका निर्माण होता है सागवान या केर की लकड़ी से इसका निर्माण किया जाता है। सितार के प्रमुख वादक पूछे जाते हैं, प्रसिद्ध वादक सितार के मोस्ट इंपोर्टेंट है, पूछे जाते हैं, इंडिया लेवल के एग्जाम में भी पूछे जाते हैं और राजस्थान लेवल के एग्जाम के अंदर भी पूछे जाते हैं। तो पंडित रविशंकर, कौन सा? पंडित रविशंकर, विश्व मोहन भट्ट, जसकरण गोस्वामी और विलायत खान, ये चार मोस्ट इंपोर्टेंट सितार वादक है इंडिया लेवल पे भी और राजस्थान लेवल पे भी, जहाँ से एग्जाम के अंदर क्वेश्चन पूछा जाता है कि निम्न में से कौन से प्रसिद्ध सितार वादक है, तो पंडित रविशंकर, विश्व मोहन भट्ट, जसकरण गोस्वामी और विलायत खान, ये नाम आपको चारों याद रखने हैं। नेक्स्ट वाद्य यंत्र है अपना इकतारा वाद्य यंत्र। इकतारे का संबंध ना, भगवान नारद जी से माना जाता है। किससे? नारद जी से माना जाता है। और जो अपनी मीरा जी थी वो मीरा जी का संबंध भी इकतारा वाद्य यंत्र से माना जाता है, क्योंकि इकतारा मीरा जी का प्रिय वाद्य यंत्रों में से एक था। तो इकतारा का संबंध एक तो नारद जी से और एक मीरा जी से है। इसके अंदर कितने तार होते हैं? इसके अंदर या तो एक तार हो सकते हैं या फिर इसके अंदर दो तार हो सकते हैं। अभी अपना दो तारा, दो तारा, दो तारा के मतलब दो, इसके अंदर दो आ रहा है तो इसके अंदर कितने तार होंगे? दो तार होते हैं। इसका प्रयोग कब किया जाता है? इसका प्रयोग कालबेलिया या नाथ संप्रदाय के जो लोग होते हैं ना, वो इसको क्या होता है, इसका दो तारे का प्रयोग करते हैं। नेक्स्ट है अपना चौतारा, जिसको तंदूरा भी कहा जाता है। चौतारा मतलब चार, इसमें वैसे चौतारा में मतलब चार, तो इसके अंदर कितने तार होते हैं? चार। तो एक तारा के अंदर एक या दो, दो तारा के अंदर दो तार और चौतारा के अंदर चार तार होते हैं। ठीक है, इसका निर्माण किससे किया जाता है? इसका निर्माण रोहिड़ा की लकड़ी से किया जाता है। जो कामड़ जाति के जो लोग होते हैं ना, कामड़ कामड़ संप्रदाय की मतलब कामड़ पंथ की स्थापना किसने करी थी? रामदेव जी ने की थी। तो काम, राम, कामड़ जाति के लोग रामदेव जी के भजन गाते समय किसका प्रयोग किया जाता है? तो चौतारा अर्थात तंदूरे का प्रयोग करते हैं। ये आपको बात ध्यान रखनी है। नेक्स्ट है अपनी सुरमंडल। कौन सा? सुरमंडल। तो इसके अंदर कितने तार, तार होते हैं? इक्कीस तार होते हैं। कितने तार होते हैं? इक्कीस तार होते हैं। इक्कीस या फिर छब्बीस, इक्कीस से छब्बीस के बीच के अंदर इसके अंदर कितने भी तार हो सकते हैं, तो बाईस हो सकते हैं, तेईस हो सकते हैं, मतलब कि इक्कीस से छब्बीस के बीच के अंदर इसके अंदर तार होते हैं। इसका वादन पश्चिमी राजस्थान में मांगलिया जाति के द्वारा किया जाता है। इसको सुरमंडल को मृत कोकिला वीणा, मतलब इसको कोकिला वीणा अर्थात मृत कोकिला वीणा और सूरज मंडल के नाम से भी जाना जाता है, और कहीं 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 इसको स्वर मंडल के नाम से भी कहा जाता है, कोई दिक्कत नहीं है। नेक्स्ट है अपना दुकाको। ये वाद्य यंत्र दुकाको। अब दुकाको को आपको ध्यान रखना दुकान। अब दुकान पे अपन कब जाते हैं? नए नए कपड़े लेने दीपावली पे जाते हैं ना, तो उसको आपको दुकाको ध्यान रखना है, आपको दीपावली सीधा का सीधा ध्यान आना चाहिए। तो ये वाद्य यंत्र भील समुदाय के द्वारा दीपावली के अवसर पर क्या जाता है? बजाया जाता है। तो इसके बारे में आपको सिर्फ इतनी ही बात ध्यान रखनी है। नेक्स्ट अपना रबाब या रबाब भी कहते हैं इसको, रबाब या फिर रबाब भी कहा जाता है। ये सारंगी जाति का वाद्य यंत्र कहलाता है। किसका? सारंगी जाति का वाद्य यंत्र कहलाता है। राजस्थान में अलवर, टोंक और टोंक जिलों में लोकप्रिय वाद्य यंत्र। ये कहाँ का फेमस है? अलवर और टोंक जिलों का फेमस है। और अलवर का आपको सबसे मोस्ट इंपोर्टेंट बताया था मैंने भपंग, ये भी ध्यान रखना है आपको। इसके अंदर कितने तार होते हैं? बारह। किसके कितने तार होते हैं इसके अंदर? बारह। तो देखो रबाब, रबाब बोलने में लगता है ना बारह, रबाब बारह बारह, रबाब बारह बारह। तो रबाब के अंदर बोलने में आपको ऐसा लगता है, रबाब को आप दो तीन बार बोलोगे तो आपको बारह सुनाई देगा, रबाब बारह, रबाब यानी बारह। तो रबाब को आपको देखते हैं आपके इसके अंदर बारह तार होने चाहिए, तो इसके अंदर बारह तार ही होते हैं।
इसे मेवो अर्थात भाटों के द्वारा बजाया जाता है। किसके द्वारा? मेवो अर्थात भाटों के द्वारा बजाया जाता है, तो मेवो और भाटों के द्वारा इसको बजाया जाता है। इसको नखवी अर्थात मिजराफ की सहायता से इसको बजाया जाता है। आपको ये भी बात ध्यान रखनी है। अब इसके अंदर मोस्ट इंपोर्टेंट बात कौन सी है? अलवर और टोंक का फेमस है, बारह तार होते हैं और मेवो और भाटों के द्वारा इसको बजाया जाता है। नेक्स्ट अपना रवाज या फिर रवाब, रवाज या फिर रवाज, ठीक है। इसके अंदर भी कितने तार होते हैं? बारह। इसको बोलने में भी अपन को रवाब यानी बारह ही सुनाई देता है। जो रवाज वाद्य यंत्र है इसको पाबूजी की लोक गाथा सम, गाते समय भील जाति के भोपों के द्वारा बजाया जाता है। पाबूजी की जो लोक गाथा है ना उसको गाते समय भील जाति के भोपों के द्वारा किसको बजाया जाता है? रवाब रवाज को बजाया जाता है। मेवाड़ में रावल व भाट जाति के द्वारा रम्मत लोकनाट्य में रवाज वाद्य यंत्र का भी बजाया जाता है। तो आपको दोनों चीज़ बता दी। तो रम्मत लोकनाट्य के समय एक तो सुरिंदा बजाया जाता है और एक कौन सा क्या बजाया जाता है? रवाज बजाया जाता है। तो ये बात आपको ध्यान में रखनी है। नेक्स्ट अपनी चिकारा, कौन सा चिकारा? इसको किसका निर्माण किससे होता है? इसका निर्माण लकड़ी को खोखला करके इसको क्या होता है? बनाया जाता है। राजस्थान में अलवर का फेमस है। देखो अलवर क्या रहे हैं तो अलवर का ये फेमस है तथा अलवर की मेव जाति के द्वारा इसको बजाया जाता है। अलवर की कौन सी जाति? मेव जाति के द्वारा इसको बजाया जाता है। इसके अंदर कितने तार होते हैं? चिकारा। कितने तार होते हैं इसमें? तीन तार होते हैं। चिकारा के अंदर कितने तार होते हैं? तीन तार होते हैं। ये कमान के द्वारा बजाया जाता है। किसके द्वारा? कमान के द्वारा बजाया जाता है। नेक्स्ट वाद्य यंत्र अपना कमायचा, मोस्ट इंपोर्टेंट है कमायचा। कमायचा तत्व वाद्य यंत्र, ये आपको ध्यान रखना है। ये कौन सा वाद्य यंत्र है? ये एक, एक ईरानी वाद्य यंत्र है। कमायचा कौन सा वाद्य यंत्र है? एक ईरानी वाद्य यंत्र है। इसके अंदर कितने तार होते हैं? इसके अंदर कितने तार होते हैं? इसके अंदर सोलह तार होते हैं। ये सारंगी के समान होता है, इसलिए सारंगी की रानी कहा जाता है। कमायचा को क्या कहा जाता है? सारंगी की रानी कहा जाता है। ये आपको मोस्ट इंपोर्टेंट बात ध्यान रखनी है। इसके कमायचा के प्रसिद्ध खां कौन सा है? साकर। साकर खा मांगनिया। अब देखो कमायचा को अपन ना कमा कमा, तो घर वाले क्या कहते हैं? कमा कर खा, कमा कर खा, खा से साकर खा, कमा कर खा, खा से साकर खा मांगनिया। आप इसको इस तरीके से विधान रख सकते हो। राजस्थान के रेगिस्तानी इलाकों में बाड़मेर जैसलमेर में मांगनिया व लंगा जाति के लोग द्वारा ये क्या होता है? कमायचा को बजाया जाता है। मोस्ट इंपोर्टेंट लाइन है। कमायचा कहाँ पे फेमस है? तो बाड़मेर और जैसलमेर जिले के मांगनिया व लंगा जाति के लोग इसको बजाते हैं। नाथ पंथ के साधु भरतरी साधु भी भरतरी व गोपीचंद की कथा के गीत कमायचा वाद्य यंत्र के साथ गाते हैं। तो ये भी आपको ध्यान रखना है। तो दोस्तों ट्रिक अच्छी लगी होगी, वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना, कमेंट करना, शेयर करना तथा इसी तरीके की वीडियोस का नोटिफिकेशन सबसे पहले पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें तथा बेल आइकन को प्रेस करें। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद दोस्तों।